शाहीन बाग एक बार तब सुर्ख्यों में था जब लोग यहां नागरता कानून के खिलाव प्रदर्शन कर रहे थे और आज फिर लोग शाहीन बाग की बात कर रहे हैं आज भी याँ लोग सड़कों पर उत्रे हैं, आज फिर शाहीन बाग में हला हंगामा हो रहा है, लेकिन आज मुद्धा लग है दरसलिया आज से अतिक्रमन विरोधी अभियान चलाया जाना है, इसके लिए MCD की बुल्डोजर जैसे ही शाहीन बाग पहुंचे, हंगामा शुरू हो गया कारवाई के विरुध में लोग बुल्डोजर के सामने लेट गए, कुछ महिलायां बुल्डोजर पर चड़ गए, वहीं को जगाओं पर लोग सड़कों पर ही धरने पर बैट गए हंगामा बढ़ते देख पुलिस ने लोगों को वहां से हटाया, कुछ लोगों को हिरासत में फिलिया गया है, इसकी बावजूत कारवाई का विरोध जारी है इधर सुप्रीम कोट में भी आज शाहिन बाग में अतिक्रमन विरोधी मुहीम के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई हो सकती है शाहिन बाग पर चल रहे हैं बुल्डोजर पर आप नीता अमानतुल्ला का बयान भी सामने आया है इनका कहना है कि जब यहाँ कोई एंक्रोच्मेंट है ही नहीं तो बुल्डोजर आए क्यों सारी आडवलो के साथ में निकला जो जो इनक्रोच्मेंट था जहां जहां मैंने सब हटा दिया मेरे अहवान पे लोगों ने हटा लिया और मैं शुक्रदा करता हूँ अपने इलागे के लोगों का इंक्रोच्मेंट का मुदा नहीं नजर आया, इन लोगों पूरी दिल्ली के अंदर इंक्रोच्मेंट करना था ही लोगों बता दे, इससे पहले पुलिस फोर्स नमिलने के विजह से सोंवार का दिकरमन हटाने की कारवाई शुरू होने को लेकर संदी है बना हुआ था लेकिन करीब साड़े दस पचे दिल्ली पुलिस ने फोर्स मोहया कराने पर रजामंदी दे दी और ग्यारा बजे के लगभग मुख्य सड़कों पर पहुँच करे दिल्ली पुलिस से फोर्स मिलने के बाद दक्षन दिल्ली एमसेडी ने अलगले पाच दिनों तक अतिक्रमन हटाने का भ्यान चलाने के तयारी पूरी कर लिए इसके मुदाबिक आज यानि 9 मई को दिल्ली के शाहिन बाग इलाके में अति इसे पहले जांगीर पूरी में हनुमान जहनती के दिन हुई हिंसा के बाद वहाँ भी बुल्डोजर से अतिक्रमन हटाये गये थे हाला कि तब कारवाई बहुत ज्यादा लंबी नहीं चल सकी थी क्योंकि इस पर सुप्रीम कोड का निर्देश आ गया था कोड ने फिलाल जांगीर पूरी में अतिक्रमन हटानी की कारवाई पर स्टे लगाया है ब्यूर रिपॉर्ट इंडिया है